Good morning dear students, कैसे हैं आप सब लोग? My self Dr. Bakul Dev और आप देख रहे हैं अपना favourite favourite let's crack NEET UG, your one stop solution for NEET. और ये जो हमने सीरीज़ स्टार्ट कर रखा है, आज इसका छठा मॉक टेस्ट है, यानी कि हम लोग अब 500 MCQs पूरे कर चुके हैं और ये 501 से लेके 600 वाले आज हम पूरे करेंगे। तो आप सब लोग जल्दी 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 आ जाइए, हम लोग स्टार्ट करते हैं। जुड़िए आप सब लोग जल्दी से, तब तक मैं आप सब लोगों को प्रिलिमिनरी इंफॉर्मेशन देता हूँ। ऑल इंडिया मॉक टेस्ट के लिए आप सब लोगों ने एनरोल कर ही रखा होगा सारे बच्चों ने। ये मॉक टेस्ट अनअकैडमी की तरफ से ऑर्गेनाइज करवाए जा रहे हैं और ये हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आपको पेपर मिलेगा। All India NEET NEET UG rank predictor आपको मिलेगा, वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा हर क्वेश्चन का और डिटेल्ड टेस्ट रिपोर्ट मिलेगा पूरी एनालिसिस के साथ में। तो ये सारे के सारे फीचर्स आपको इसमें मिलने वाले हैं। और इसमें आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। कल यानी कि 7 तारीख को इसका चौथा मॉक टेस्ट होगा, आप सबको इसमें एनरोल करना है। आइकनिक का बिल्कुल नया मॉडल आप लागू आप लोगों के लिए लॉन्च कर दिया गया है, जिसमें आप अपने लाइव सेशंस में डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। अगर आपके डाउट्स पाइल अप हो गए हैं तो, तो लाइव डाउट सॉल्विंग सेशंस हैं, लाइव मेंटरिंग सेशंस हैं, नोट्स आपको प्रिंटेड स्टडी मटेरियल भेजा जा रहा है। लाइव डाउट सेशन अगर आपको अरेंज करना है तो आपको मेनू में जाकर मेंटोरशिप पे जाना है, सेशन टाइप सेलेक्ट करना है, सब्जेक्ट पिक करना है, टाइम स्लॉट पिक करना है, नोट्स अपलोड कर देने हैं या डाउट्स अपलोड कर देने हैं और आपका सेशन ऑर्गेनाइज हो जाएगा। <clears throat> Iconic का <clears throat> subscription जिन भी बच्चों के पास में है, 12 मंथ, 18 या 24 मंथ, ये वाला सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो आपको अनअकैडमी के ब्रांडेड नोट्स फिजिकल फॉर्म में यानी कि प्रिंटेड मटेरियल आपके घर पे बाई पोस्ट भेजा जा रहा है। आइकनिक अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो 5417 रुपीज़ पर मंथ इसका कॉस्ट है, जो क्वाइट रीजनेबल है। इसमें आपको करना यह है कि इस कोड का इस्तेमाल करना है, that is B देव, जिससे आपको स्कॉलरशिप भी मिले और आप मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप में ऐड भी हो जाएं। <clears throat> Plus का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो 3208 रुपीज़ पर मंथ इसका फ़ी है। इसमें भी आपको कोड यही इस्तेमाल करना है, that is B देव, और आपको इसमें स्कॉलरशिप भी मिलेगी, आप मेरे मेंटोरशिप ग्रुप में भी ऐड हो जाएंगे। किसी भी तरह का फाइनेंशियल असिस्टेंस अगर आपको चाहिए तो you should call on eight one double zero eight double six triple six. Sunday to Sunday Unacademy combat हम ऑर्गेनाइज करते हैं, इसमें भी आप लोग अपीयर होइए और इसमें भी इनवाइट कोड जो इस्तेमाल करना है that is B देव। किसी भी तरह का कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट अगर आपको यूट्यूब पर दिखाई देता है, now you have the authority to report it. इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, that is let's crack NEET UG. यहीं पर हम सारे के सारे लिंक्स और रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करते हैं।
किसी भी तरह का सब्सक्रिप्शन आपको अगर लेना हो अनअकैडमी प्लस या आइकनिक, तो इस कोड का इस्तेमाल ज़रूर करें, जिससे कि आपको एडेड बेनिफिट्स भी मिलें और आप मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप में भी ऐड हो जाएं। जो बच्चे नए हैं उनके लिए मैं बता दूं, माई सेल्फ Dr. Bakul Dev, मैं जयपुर से हूं और मैं पिछले 16 सालों से मेडिकल एस्पिरेंट्स को biology पढ़ा रहा हूं। Thousands of my students got selected in various reputed medical colleges all over the India. और 6 बार ऐसा भी हुआ जब मेरे स्टूडेंट्स ए I R first लेकर के आए। अब मैं अपना एक्सपीरियंस आप सब लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं और मैं चाहता हूं कि आप सब लोग भी बहुत अच्छी रैंक के साथ में neet को क्रैक करें। तो चलिए जी, अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज का छठा मॉक टेस्ट। आप सब लोग तैयार हैं इसके लिए? रेडी हैं सब लोग? जल्दी से बताइए, यू ऑल आर रेडी और नॉट? तो फिर हम इसको स्टार्ट करें। Give me a thumbs up, like the session, share the session. हम बस इस session को स्टार्ट कर ही रहे हैं। जल्दी से जल्दी से आ जाइए सारे बच्चे। रेडी? चलिए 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 चलिए, वेरी गुड। तो ये हमारा छठा मॉक टेस्ट और ये छठे मॉक टेस्ट का पहला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा और फिर उसके बाद में रिस्पॉन्ड कीजिएगा। Done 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 done. आ जाइए आ जाइए, जल्दी से आ जाइए। session लाइक कर दीजिए बेटा, जितने भी बच्चे session देख रहे हैं do like the session immediately. चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। ये आपका पहला क्वेश्चन है। इन केस ऑफ एस्कैरिस, चलिए ऑप्शंस देखते हैं। Fertilization is internal and development is indirect, ये तो बिल्कुल करेक्ट बात है, तो यही आंसर हो जाएगा इसमें। देखो जितने भी एंडोपैरासिटिक फॉर्म्स होते हैं, चाहे एस्केरिस है चाहे टेप वर्म है, ये सब चूंकि एलिमेंट्री कैनाल में रहते हैं तो ये अपने गैमीट्स को बाहर डिस्चार्ज नहीं कर सकते, रिलीज नहीं कर सकते, otherwise gametes will be digested. तो इनमें फर्टिलाइजेशन यूजुअली इंटरनल ही होता है एंडोपैरासिटिक फॉर्म्स में। और डेवलपमेंट तो आप जानते ही हैं, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है जिसमें चार लार्वल स्टेजेस बनती हैं, L one, L two, L three and L four. तो ये फर्स्ट आंसर इसके अंदर आ गया, first is the correct answer. Done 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 done, very good. आगे चलिए। Bioluminescence is the property of, bioluminescence का मतलब होता है एबिलिटी टू एमिट लाइट, है ना। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म अगर लाइट एमिट करता है, प्रकाश उत्पन्न करता है, तो उसे बायोल्यूमिनेसेंस कहा जाता है। और आप जानते हैं बायोल्यूमिनेसेंस टीनोफोर्स में तो होता ही है, आ, लेकिन आपने जुगनू देखे होंगे जो रात को चमकते हैं अंधेरे में, उनमें भी बायोल्यूमिनेसेंस होता है। और कुछ हमें कहना चाहिए कॉर्डेट्स में भी बायोल्यूमिनेसेंस होता है टू सम एक्सटेंट। तो आंसर इसमें क्या आ जाएगा बेटा? First, first will be the correct answer, that is bioluminescence.
चलिए, no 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 no, few aquatic and terrestrial invertebrates and few chordates. First is the correct answer. Confuse मत होइए, जैसा कि मैंने आपसे कहा, फर्स्ट इज द करेक्ट आंसर। चलिए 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 आगे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, एंटेरोसीलोमेट इनवर्टिब्रेट। याद रखिए एंटेरोसीलोमेट में तीन ही फाइलम आते हैं। कौन कौन से? एंटेरोसीलोमेटा में एक तो आता है आपका एकाइनोडर्मेटा, एक आता है आपका हेमिकॉर्डेटा और एक आता है आपका कॉर्डेटा। तो अब इसमें आपको इनवर्टिब्रेट फाइलम बताना है। इनवर्टिब्रेट इनमें से केवल एकाइनोडर्मेटा है, तो आंसर क्या आ जाएगा बच्चों इसमें? Fourth will be the correct answer. आगे चलिए, एंडोस्केलेटन ऑफ बाथ स्पंज। तो सबसे पहले तो आपको बाथ स्पंज पता होना चाहिए किसको कहते हैं, दैट इज यूस्पॉन्जिया, जिसे हम बाथ स्पंज कहते हैं, है ना। और यूस्पॉन्जिया में कैल्शियम कार्बोनेट के स्पाइक्यूल्स का, अ, अ, एंडोस्केलेटन डेवलप होता है, इसी वजह से उसको स्पंज की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है, स्क्रबर की तरह, रबर की तरह। तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें? Third will be the correct answer. Done, spicules का होगा। आगे मूव करते हैं, आगे मूव करते हैं। नहीं नहीं नहीं, आप ज्यादातर बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं, ज्यादातर बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आगे आओ। Four wings of cockroach arise from, cockroach के आगे वाले विंग्स, टू पेयर विंग्स होते हैं कॉकरोच में, आप जानते हैं। देखिए लगभग लगभग इस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई देता है आपका कॉकरोच। ये थोरेक्स के तीन सेगमेंट बना दिए मैंने, T one, T two, T three. तो टी वन से तो डेवलप होते हैं आपके फोर विंग्स और टी थ्री से डेवलप होते हैं आपके हाइंड विंग्स। ये आपके मीजोथोरेसिक विंग्स कहलाते हैं, ये मेटाथोरेसिक विंग्स कहलाते हैं। मेटाथोरेसिक विंग्स ट्रू विंग्स होते हैं जिनकी वजह से ये छोटा डिस्टेंस ग्लाइड कर सकते हैं, फ्लाई कर सकते हैं। और ये जो मीजोथोरेसिक विंग्स होते हैं ये बड़े होते हैं, लेदरी होते हैं, जो सेकंड पेयर ऑफ विंग्स को आपका, अ, प्रोटेक्ट करते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें? मीजोथोरेक्स, यानी कि third will be the correct answer. Four wings यानी आगे वाले wings, first pair of wings, and the answer would be, answer would be mesothorax. Mesothoracic wings को टेगमीना भी कहते हैं।
इनको एलाइट्रा भी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, तो साथ ही साथ इसको भी याद रख लीजिए। थिक और लेदरी होते हैं, थिक लेदरी, उड़ने में इनका कंट्रीब्यूशन नहीं होता। Which of the following is not related with loose connective tissue? इनमें से लूज कनेक्टिव टिश्यू के साथ कौन सा रिलेटेड नहीं है स्टेटमेंट? चलिए पढ़ते हैं। It mostly provide base to epithelium tissue, ये बात तो बिल्कुल ठीक है। These have fibroblast, macrophages and mast cell, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। Fibres and fibroblast arrange in compact form, ये गलत हो गया। कॉम्पैक्ट फॉर्म में नहीं होते, लूज फॉर्म में होते हैं, इसी वजह से इनका नाम क्या है, लूज कनेक्टिव टिश्यू। तो आंसर क्या आ गया इसमें बेटा? Third. Third will be the correct answer. आगे चलिए। Which one of the following structure does not provide mechanical strength to the cell? Cell को मैकेनिकल स्ट्रेंथ कौन प्रोवाइड नहीं करता? तो ये जो सेल टू सेल जंक्शंस होते हैं, दो सेल्स के बीच में जो जंक्शंस बनते हैं, उनमें आपका चाहे डेस्मोसोम हो, चाहे मैक्यूला एडहेरेंस हो, चाहे इंटरडिजिटेशन हो, ये सब मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। गैप जंक्शन का काम मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना नहीं है। गैप जंक्शन का काम है मटेरियल्स का एक्सचेंज, एक से दूसरी सेल में कुछ मटेरियल्स का एक्सचेंज हो जाए। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर एट में आइए। Which type of epithelium is best suited for rapid filtration? Filtration का मतलब तो आप समझते ही हैं, फिल्टरेशन कहाँ होता है? ग्लोमेरुलस में। तो ग्लोमेरुलस में कौन सा एपिथेलियम होता है आप सारे बच्चे जानते हैं। देखिए फिल्टरेशन कहीं भी हो रहा हो, चाहे डिफ्यूजन कहीं भी हो रहा हो, हमें वहां थिन चाहिए सेल, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? Simple squamous epithelium. आगे चलिए, match the column and select correct combination. Column को मैच करना है, करेक्ट कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करना है। चलिए साहब करते हैं। सबसे पहले न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल को किससे मैच करेंगे? Two to seven lobed nucleus. फिर आ गया आपका इओसिनोफिल। इओसिनोफिल को किससे मैच करेंगे बेटा? इओसिनोफिल को मैच करेंगे बाइलोब्ड न्यूक्लियस। फिर आ गया आपका बेसोफिल। बेसोफिल को किससे मैच करेंगे? बेसोफिल को मैच करेंगे two to three lobed nucleus. और आखिरी आ गया आपका लिम्फोसाइट।
तो लिम्फोसाइट में आपका आ गया, लिम्फोसाइट में आपका आ गया सिंगल लार्ज न्यूक्लियस। चलिए जी, तो आंसर क्या आ गया बेटा इसमें आपका? Second is the correct answer, second is the correct answer. चलिए आगे मूव करें, आगे मूव करें, आगे मूव करें। Match the column 1 and 2 and choose correct combination from the given below. चलिए सेलेक्ट कीजिए बेटा, जरा जल्दी से सेलेक्ट करके बताइए, सेलेक्ट कीजिए जल्दी से। सबसे पहले स्पंज, स्पंज के साथ क्या मैच करेंगे? एंटायर बॉडी सरफेस, पूरी बॉडी सरफेस से होगा। फिर फ्लैट वर्म्स में आ जाइए, यानी कि आपके प्लेटी हेलमिन्थीज, तो प्लेटी हेलमिन्थीज में क्या होगा साहब? इसमें भी एंटायर बॉडी सरफेस ही होगा। अर्थवर्म में आ जाइए साहब, अर्थवर्म के केस में क्या होगा? मॉइस्ट क्यूटिकल से होगा। और एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स में आ जाइए तो गिल्स से होगा। यानी कि स्पंज और फ्लैटवर्म दोनों को आपको 3 से मैच करना पड़ेगा, दोनों 3। आंसर आएगा इसके अंदर सेकंड। इनमें कोई भी ऑर्गेनिज्म ऐसा नहीं है जिसमें लंग्स से रेस्पिरेशन होता हो, कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है ऐसा जिसमें कि लंग्स से रेस्पिरेशन का प्रोसेस चलता हो। डन। बेटा मैं रोजाना आपसे पीडीएफ भी शेयर करता हूं और सॉल्यूशन भी शेयर करता हूं, दोनों ही शेयर करता हूं ना टेस्ट के बाद में, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आज भी मैं भेजूंगा। चलिए, match the following and find the correct option from the given below. फिर से कॉलम मैचिंग का क्वेश्चन आ गया है। देखिए ये क्वेश्चन आसान होते हैं, अगर आपने एक या दो प्रॉपरली मैच कर लिए तो आंसर मिल जाता है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले रेस्पिरेटरी सेंटर कहाँ होता है? तो रेस्पिरेटरी सेंटर तो आप जानते ही हैं मेडुला ऑब्लोंगेटा में होता है, तो ए को मैच कर दीजिए 2 से। इसके बाद आइए साहब आगे, अस्थमा। अस्थमा के केस में क्या होगा? Asthma is related to bronchoconstriction and bronchospasm, तो एक से मैच कर दीजिए। फिर तीसरे नंबर पर आइए, न्यूमोटैक्सिक सेंटर। न्यूमोटैक्सिक सेंटर होता है आपका पोन्स में, तो 4 से मैच कर दीजिए। और आखिरी चीज आपके पास में आ गई डी, तो डी क्या है? एम्फाइसीमा। एम्फाइसीमा के केस में एल्वियोलाई रप्चर कर जाते हैं, तो 3 से मैच कर दीजिए। तो आंसर क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों? Third will be the correct answer. Done. समझ आ रहा है कि नहीं?
चलो, the urge to inhale results from, inhale करने की अर्ज किस वजह से डेवलप होगी? जब आपकी बॉडी में <clears throat> कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा। हमेशा याद रखिए, ऑक्सीजन कम होने की वजह से अर्ज नहीं होता। ऑक्सीजन कम होने की वजह से आपके सेंटर्स, आपका जो मेडुला के पास में जो रिदम सेंटर होता है मेडुला में, that is actually sensitive for rise in carbon dioxide and increased concentration of hydrogen ions. तो आंसर क्या आएगा बेटा इसमें? The correct answer will be 4। देखो कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो तुरंत प्रभाव से पूछ लेना, है ना, शर्माने की जरूरत नहीं है, लोकलाज के भय की जरूरत नहीं है, है ना, कि इतने सारे बच्चे हैं तो इनके सामने कैसे पूछा जाए। नहीं समझ में आया पूछ लेना, I will explain. हमारा पर्पज ही यही है कि हमारा रिवीजन हो साथ साथ में। The opening of which blood vessel is not guarded by any valves? हाँ जी, ये अच्छा सवाल है, चलिए देखते हैं। <clears throat> Inferior vena cava, inferior vena cava पर तो वाल्व होता है जिसे हम कहते हैं Thebesian valve. Pulmonary aorta, pulmonary aorta पर आपके सेमील्यूनर वाल्व होते हैं। पल्मोनरी वेन पर कोई वाल्व नहीं होता, तो उत्तर क्या आ जाएगा इसमें, आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड। देखो गलत गलत दिए जा रहे हो आंसर, ऐसे नहीं, थोड़ा कॉन्सेंट्रेट करो बेटा, ऐसे बिल्कुल कैजुअल अप्रोच से आंसर दोगे तो कैसे चलेगा, है ना। This is not good. आगे चलो। If heart is not pumping blood effectively enough to meet the need of the body, it is known as. Body को जितनी ऑक्सीजन चाहिए अगर उतना ब्लड पंप नहीं हो पा रहा है तो इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे बच्चों? Heart failure. Correct. Cardiac arrest का मतलब होता है हार्ट काम करना बंद कर दे। हार्ट ब्लॉक या कार्डियक ब्लॉक का मतलब होता है जब एसएएन और एवीएन के बीच में इंपल्स ट्रेवल नहीं कर रहा हो तो उसको ब्लॉक कहते हैं। और हार्ट अटैक तो आप जानते ही हैं, मल्टीपल सिम्टम्स अलग-अलग ऑर्गन्स और स्ट्रक्चर से रिलेटेड आते हैं। आगे चलें। Which of the following statement is correct regarding blood corpuscles? Blood corpuscles यानी ब्लड सेल्स के लिए करेक्ट स्टेटमेंट पिक करना है। चलिए जी देखते हैं। <clears throat> RBC in human are convex, नहीं साहब ये तो गलत हो गया, बाई कॉन्केव होता है।
ये गलत हो गया। All blood corpuscles are capable of showing diapedesis, no, diapedesis केवल डब्ल्यूबीसीज दिखाती हैं। Carbonic anhydrase present in RBC helps in transport of carbon dioxide in form of carbonic acid, गलत, बाइकार्बोनेट के फॉर्म में ट्रेवल करता है। Basophil and eosinophil both play an important role in allergic reaction, ये बात बिल्कुल सही है। Fourth will be the correct answer. चलिए प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मिल रहा है, कंफ्यूजन तो नहीं कोई बच्चों? कहीं कंफ्यूजन हो पूछ लेना। Which one is the correct regarding the number of teeth and dental formula with reference to a child? बच्चों में यानी मिल्क टीथ जो होते हैं इन्हीं को डेसिड्यूअस टीथ भी कहा जाता है, और इनका फॉर्मूला क्या होता है? इंसीजर, कैनाइन और मोलर, प्री मोलर होते ही नहीं है। आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट। चलिए ज्यादातर बच्चों को पता है, आगे मूव करो। फिर से कॉलम मैचिंग आ गया, कॉलम वन और कॉलम टू की मैचिंग करते हैं। चलिए साहब करते हैं जल्दी से। सबसे पहले कीजिए टाइलिन। टाइलिन क्या होता है साहब? टाइलिन करेगा स्टार्च, यानी कि ये आ गया, ए को मिला दो क्यू से। फिर पेप्सिन, पेप्सिन क्या काम करेगा साहब? प्रोटीन, यानी कि बी को मिला दो एस से। स्टीएप्सिन, स्टीएप्सिन कहते हैं लाइपेज को, तो ये क्या करेगा साहब? लिपिड को डाइजेस्ट करेगा, तो सी को मैच कर दीजिए पी से, और न्यूक्लियेज आपके डीएनए को करेगा, यानी डी को मैच कर दीजिए आर से। तो आंसर क्या आ गया? Q S P R. First is the correct answer. चलिए डन। इतना एक्सप्लेन करने के बाद भी गलत दिए जा रहे हो आंसर तुम, है ना? देखते नहीं हो कि एक्सप्लेनेशन क्या चल रहा है। कॉलीसिस्टोकाइनिन और सीसी के stimulate the gall bladder to release. Gall bladder से क्या रिलीज होगा? बाइल रिलीज होगा। आसान सवाल है। First is the correct answer. इसमें तो कोई ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है, मुझे नहीं लगता। आगे मूव करो। द एंजाइम इन्वर्टेज, इन्वर्टेज को और क्या कहते हैं? इन्वर्टेज कह दें या सुक्रेज कह दें, बात एक ही है। तो ये सुक्रोज को डाइजेस्ट करेगा ग्लूकोज और फ्रक्टोज में। Second is the correct answer. Sucrose acted upon by this converted into glucose plus fructose. चलिए साहब ये बात भी पूरी हुई, आगे मूव करते हैं।
आज तो कॉलम के बहुत सारे सवाल आ गए भैया, कॉलम वन और कॉलम टू। चलिए अब विटामिन और उसकी डेफिशिएंसी डिजीजेस की तरफ मूव करते हैं। तो सबसे पहले विटामिन के पर आते हैं साहब। विटामिन के की वजह से क्या होता है? What happens due to vitamin K? Vitamin K की वजह से आपका haemorrhagic disease of the newborn, तो एक को आप मैच कर दीजिए बी से, फिर सेकंड पर आइए। सेकंड है आपका विटामिन डी, डी से तो आप जानते ही हैं रिकेट्स हो जाएगा भाई, ये लीजिए इसको डी से मैच कर दीजिए। थ्री क्या है आपका बी वन, बी वन की वजह से बेरी बेरी होता है, ए मैच कर दीजिए, और विटामिन ए की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस होगा, तो फोर से आप सी मैच कर दीजिए, B D A C, B D A C, so the answer would be three. Done. चलिए साहब आगे मूव करें। Which of the following is a genetic disorder? Osteoporosis, arthritis और गाउट, ये तीनों तो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स हैं। जेनेटिक डिसऑर्डर केवल इसमें कौन सा है? मस्कुलर डिस्ट्रॉफी। ऑस्टियोपोरोसिस हार्मोन का है, हार्मोन मेटाबॉलिज्म। आर्थराइटिस भी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर ही है, चाहे वो ऑस्टियो आर्थराइटिस हो चाहे रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो। गाउट आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम का भी है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर भी है। आंसर विल बी फोर। आगे मूव कीजिए। Joint between atlas and axis. देखो बेटा, एटलस और एक्सिस के जॉइंट की वजह से ही हमारा सिर ऐसे घूम पाता है, लेफ्ट टू राइट। ये जो मूवमेंट हो रहा है हेड का, that is because of the joint between atlas and axis. ये एक्सिस है, इसके ऊपर एटलस होता है, हेड यूं रोटेट करता है, तो ये जॉइंट आपका कैसा जॉइंट हो गया? Pivot joint. पाइवट जॉइंट का एक और नाम होता है, आप चाहे तो पाइवट कह दें, चाहे इसको रोटेटोरिया कह दें, they both are the same thing. आगे मूव करो। Which of the following is actively secreted by DCT of nephron? DCT में सीक्रीट क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीसीटी में सीक्रीट होता है पोटेशियम। याद रखिए इन बाकी में से कुछ सीक्रेट होता ही नहीं है, इनमें सीक्रेट होने वाला एलिमेंट केवल एक ही है, and that is potassium. Done. PCT में क्या क्या सीक्रेट होता है? हाइड्रोजन, अमोनिया और सर्टेन ड्रग्स। डीसीटी में क्या क्या सीक्रेट होता है? Hydrogen, potassium. Loop of Henle के असेंडिंग लिम्ब में यूरिया भी सीक्रेट होता है टू सम एक्सटेंट। ये तीन ही लोकेशन है जहां पर आपका सीक्रेशन होता है। चलिए, how much amount of capsular filtrate is finally transformed into the urine? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके बोमन्स कैप्सूल में जीएफआर कितना होता है?
125 ml पर मिनट। इस 125 को 60 से मल्टीप्लाई कर दें और फिर 24 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये लगभग लगभग 180 लीटर्स पर डे ये आपका जीएफआर आएगा। यानी इतना फिल्टरेट तो आपके नेफ्रॉन में जा रहा है और यूरिन कितना बन रहा है, that is approximately 1.5 litres per day. यानी 180 लीटर्स आया और यूरिन बना केवल 1.5 लीटर। इसका मतलब कन्वर्जन लगभग लगभग कितना है, 1%। 90% filtrate, 99% filtrate is returned back to the body. 180 आया नेफ्रॉन में और नेफ्रॉन से बाहर कितना निकला, जस्ट 1 लीटर और 1.5 लीटर। इसका मतलब 99% फिल्टरेट नेफ्रॉन ने वापस बॉडी को लौटा दिया। That is the efficiency of human nephron. Approximately 1% filtrate is converted into urine. I hope it is clear. चलिए आगे मूव करें। The segment of a myofibril that is called a sarcomere runs from one Z to next Z line. ये मैंने कल भी आपको डायग्राम बना के समझाया था, आप चाहें तो एक बार और इसको हम बना सकते हैं। ये देखिए, ये आपके मायोसिन फिलामेंट्स बना रहा हूं मैं, और ये मायोसिन को ओवरलैप करते हुए एक्टिन फिलामेंट्स हैं। ये देखिए, इस तरफ से भी एक्टिन ओवरलैप कर रहा है, यहां पर भी आपका जेड लाइन है, यहां पर भी आपका जेड लाइन है, this is Z, this is Z, और इनके बीच के इस पूरे डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, sarcomere. So answer would be first. चलिए, each muscle fibre is directly surrounded by connective tissue known as single muscle fibre. देखिए, मसल फाइबर के चारों तरफ होता है एंडोमाइसियम। एक मसल फाइबर, ये एक मसल फाइबर है, इसके चारों तरफ है एंडोमाइसियम। अब एंडोमाइसियम से कवर्ड बहुत सारे मसल फाइबर्स हैं, इनके चारों तरफ है पेरीमाइसियम, इसको कहते हैं मसल फैसिकल। फिर ऐसे बहुत सारे बंडल्स हैं छोटे-छोटे, सबके बाहर की तरफ है epimysium. This is the sequence. सबसे पहले एंडोमाइसियम, एंडोमाइसियम के बाद पेरीमाइसियम, और फिर सबसे बाहर <clears throat> एपिमाइसियम। चलिए, Foramen magnum is located in which bone? Foramen magnum वो फोरामन है जो आपके यहां प्रेजेंट होता है पीछे की तरफ ऑक्सीपिटल बोन में, और इसी फोरामन से बाहर निकलने के बाद मेडुला ऑब्लोंगेटा को हम क्या कहने लगते हैं? Spinal cord. तो आंसर क्या आ गया आपका? Occipital bone. Third will be the correct answer. चलिए मैचिंग करें साहब, एक और क्वेश्चन आ गया है मैचिंग का। चलिए साहब मैचिंग करते हैं। सबसे पहले लिवर, लिवर में क्या होगा साहब इनमें से? Sweat gland, sebaceous gland, kidneys. हाँ चलिए, लिवर में ड्रग और डिग्रेडेड स्टेरॉयड हार्मोन, ए को मैच कर दीजिए, फर्स्ट को मैच कर दीजिए डी से। फिर सेकंड है आपका स्वेट ग्लैंड, तो स्वेट ग्लैंड से आपका लैक्टिक एसिड और NaCl release होता है टू सम एक्सटेंट, तो ए को मैच कर दीजिए। तीसरा है सिबेशियस ग्लैंड, तो सिबेशियस ग्लैंड से आपके हाइड्रोकार्बन्स सीक्रेट होंगे, एक्सक्रीट होंगे। और चौथा है आपका किडनी, किडनी का एसोसिएशन हो गया यूरिया से। अब आप कहेंगे लिवर को यूरिया से भी एसोसिएट किया जा सकता है, किया जा सकता है, लिवर यूरिया से भी एसोसिएटेड है, लेकिन फिर बाकी कॉलम मैच नहीं कर पाएंगे आप, तो इसमें जो मैचिंग हो पाएगी हमारी वो केवल यही हो पाएगी। Third will be the correct answer. आगे चलिए, Which of the following statement is incorrect? All movement leads to locomotion, ये तो गलत हो गया। आपके इंटेस्टाइन में पेरिस्टालसिस हो रहा है, वो मूवमेंट तो है लेकिन वो लोकोमोशन कॉज नहीं कर रहा है ना, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट यही हो गया आपका। First one is the incorrect statement. आगे चलिए, मैच द फॉलोइंग। आज तो कॉलम मैचिंग के बड़े सारे सवाल हैं। चलिए जी, सबसे पहले निजल ग्रेन्यूल, निजल ग्रेन्यूल को आप किससे मैच करेंगे? निजल ग्रेन्यूल होता है साइटॉन में। फिर दूसरा साइनेप्टिक नॉब, साइनेप्टिक नॉब को आप किससे मैच करेंगे? न्यूरोट्रांसमीटर फील्ड वेसिकल यानी कि सी से। तीसरा है node of Ranvier, node of Ranvier में आपका क्या आ गया? नोड ऑफ रेनवियर में आपका क्या आ गया? Gap between two adjacent myelin sheath, A से मैच कर दीजिए। चौथा आ गया आपका मल्टीपोलर न्यूरॉन जो कि आपके सेरेब्रल कॉर्टेक्स में मिलते हैं, B. So D C A B, D C A B second will be the correct option. शाबाश।
What are the main divisions of the nervous system? Nervous system के मेन डिवीजन्स कौन कौन से हैं? नर्वस सिस्टम के मेन डिवीजन दो ही हैं, एक तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम, एक peripheral nervous system, that's all. Central nervous system में आपके आ गए ब्रेन और spinal cord. Peripheral nervous system में आ गए आपके क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स। अब कुछ बच्चों को यह कंफ्यूजन होता है कि साहब ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम और सोमैटिक नर्वस सिस्टम क्या होता है, तो इसको भी यहीं समझ लो जिससे तुम्हारा कंफ्यूजन हमेशा के लिए खत्म हो। ये जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है इसके एनाटॉमिकल डिवीजन तो मैंने लिख दिए, क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स, लेकिन इसके फंक्शनल डिवीजन्स भी होते हैं। फंक्शनल डिवीजन, इसके फंक्शनल डिवीजन होते हैं दो, that is somatic nervous system और ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। और फिर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के फिर दो डिवीजन आ जाते हैं, sympathetic nervous system and parasympathetic nervous system. तो आंसर क्या आ जाएगा साहब इसमें? Second is the correct answer. लेकिन ये डिवीजन आपको पता होने जरूरी है। चलिए आगे चलिए, बहुत अच्छा सवाल है। An impairment affecting synthesis और रिलीज ऑफ ए हार्मोन है कोई, results in a diminished ability of the kidney to conserve water. तो ए क्या होना चाहिए भैया? एडीएच होना चाहिए, क्योंकि एडीएच ही डीसीटी से वाटर रीएब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, leading to water loss and dehydration. In the above statement A hormone is indicating towards which of the following disease. तो ए तो एडीएच हो गया, एडीएच को ही वैसोप्रेसिन भी कह देते हैं, और इसकी डेफिशिएंसी से जो डिजीज होता है वो भी आप जानते हैं, दैट इज डायबिटीज इंसिपिडस। तो आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट। चलिए आगे मूव करते हैं। The correct logical sequence regarding flow of sound in human ear. Human ear में फ्लो क्या होगा? देखो साहब, ये आपका ईयर है, ये आपका ऑडिटरी कैनाल है, ये आपका टिम्पेनम है, ये आपकी मिडिल ईयर कैविटी है, ये ओवल विंडो है, ये राउंड विंडो है, और ये आपका कॉक्लिया है। सारे बना दिए मैंने।
कॉक्लिया के अंदर ये आपका मेम्ब्रेना लेबिरिंथ भी बना देते हैं, चलो हाँ जी। अब देखो जरा क्या हुआ, सबसे पहले कहाँ आएगा साउंड? सबसे पहले यहाँ आएगा ऑडिटरी कैनाल में, फिर टिम्पेनम पर जाएगा, फिर यहाँ मैलियस, इनकस और स्टेपीज से होते हुए कॉक्लिया में आ जाएगा, और ये यहाँ पे एक यूस्टेकियन कैनाल और होता है जिसको अगर हम बना लें तो ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा भैया इसमें? Second. Second will be the correct answer. Done. समझ आ रहा है ना अच्छे से? Which of the following pair is mismatched in human male? Human male में मिसमैच्ड पेयर सेलेक्ट करना है। चलिए जी देखते हैं। सेरेटोली सेल को नर्स सेल कहते हैं, ये बात तो बिल्कुल ठीक है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल स्पर्म प्रोडक्शन करते हैं, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। चलो दो की कहानी तो खत्म हुई। Vasa deferentia release seminal plasma rich in fructose, ये गलत हो गया क्योंकि ये काम होता है सेमाइनल वेसिकल का, नॉट वासा डिफरेंशिया। यूरिथ्रा यूरिनोजेनाइटल ये भी ठीक है। तो आंसर क्या आ गया आपका? Third will be the correct answer. आगे चलो, question number 35, which statement is correct related to implantation? Implantation समझते हो, ब्लास्टोसिस्ट जब एंडोमेट्रियम के अंदर एंटर करता है, that is implantation. Correct statement पूछा है। Implantation takes place after 2 weeks, no 1 week होना चाहिए यहां। Blastocyst represent gastrula, no, blastocyst का मतलब होता है blastula. Trophoblast of blastocyst get attached to endometrium. Inner cell mass of blastocyst get attached, ये बात तो सही है। Inner cell mass of blastocyst ये गलत हो गई। तो आंसर क्या आ गया बेटा इसमें? तीसरा, बाहर वाला जो लेयर होता है वही अटैच होता है। बेटा लास्ट ईयर के पीवाईक्यूज कर रहे हैं, आज ह्यूमन फिजियोलॉजी के पीवाईक्यूज करवाऊंगा सारे के सारे। आ, कल रात को क्लास थी, मैं ले नहीं पाया, थोड़ा सा मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। चलिए ये थोड़ा सा लंबा हो गया सवाल, चलिए कोई बात नहीं, मैच करते हैं इसमें। Match the column 1 with column 2 and select the correct option. सबसे पहले प्राइमरी ऊसाइट, It is formed when oogonia start division and temporarily arrested at the meiosis first. तो ये तो मैच्ड है। Secondary oocyte, a large haploid cell which retain bulk of nutrient rich, ये बिल्कुल ठीक है क्योंकि पोलर बॉडी बनती है। Primary follicle, a large number of these degenerate during the phase from birth to puberty, ये भी पूरी तरीके से मैच्ड है। ऊगोनिया गैमीट मदर सेल कहलाती है, ये भी मैच्ड है। Secondary follicle surrounded by more layers of granulosa, ये भी मैच्ड है। Graafian follicle rupture of release, ये तो सारे ही मैच्ड हैं। First will be the correct answer. सारे के सारे प्रॉपरली मैच्ड हैं, they all are matched and properly matched. चलिए जी आगे चलते हैं, आगे मूव करते हैं। एमटीपी के लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट पिक करना है, ठीक है साहब, ncert के लाइन से चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। Around 45 to 50 million MTPs are performed per year in India. नहीं, ncert में आपके क्या लाइन लिखा है? वर्ल्ड वाइड, पूरी दुनिया में 45 टू 50 मिलियन एमटीपीज परफॉर्म किए जाते हैं। इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा था तो पहला स्टेटमेंट ही आपका इसमें इनकरेक्ट हो गया, फर्स्ट स्टेटमेंट ही इनकरेक्ट हो गया। चलिए, एक कैरियर फीमेल, ये अच्छा सवाल है, थोड़ा ध्यान से देखना बेटा। कह रहा है carrier female which possess gene for haemophilia on one X chromosome and gene for colour blindness on other X chromosome. यानी कि इसकी कंडीशन क्या है, एक पर हीमोफीलिया का जीन है, एक पर कलर ब्लाइंडनेस का जीन है, ठीक है साहब। Marriage a haemophilic man, haemophilic man से शादी होती है इसकी, यानी कि इससे क्रॉस हुआ। अब इनसे किस तरीके के ऑफ स्प्रिंग बनेंगे पहले जरा जल्दी से बना लेते हैं हम। ये लीजिए, बहुत आसान है। आइए, आपके पास में क्या है, एक्स एच एक्स सी और इधर है एक्स एच और वाई। चलिए साहब ऑफ स्प्रिंग्स डेवलप करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ गया X H X H, haemophilic female. इधर क्या आ गया, X C X H, इधर क्या आ गया? एक्स एच वाई, इधर क्या आ गया? एक्स सी वाई। यही हुआ साहब कॉम्बिनेशन। दो अलग अलग एक्स क्रोमोसोम्स पर जीन है ये, ध्यान से सुनिएगा बात को। अरे सुनो बेटा, सुनो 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 सुनो, इसमें पूछा क्या गया है जरा ये देखो ना। Find out the proportion of progeny suffering from both the diseases. दोनों डिजीजेस से सफर कर रहा हो, यानी जिसमें कलर ब्लाइंडनेस भी हो और जिसमें हीमोफीलिया भी हो। अब इन चारों में से कौन सा दिख रहा है आपको साहब जिसमें कलर ब्लाइंडनेस भी हो और हीमोफीलिया भी हो, बताना जरा। ये कौन है? What is this? Haemophilic female. ये कौन है? Carrier for both. ये कौन है? Haemophilic male. ये कौन है? Colour blind male. आंसर क्या आएगा बोलो? क्या कोई भी बच्चा ऐसा है, कोई भी ऑफ स्प्रिंग ऐसा है जिसमें दोनों बीमारियां हैं? Please tell me. ऐसे नहीं, आपने क्रॉस कर लिया, ऑफ स्प्रिंग आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, कितने तरीके के बन सकते हैं। मुझे केवल एक बात का जवाब दीजिए, ऐसे रटे रटाए आंसर नहीं। क्या आपको इनमें से कोई भी एक ऑफ स्प्रिंग ऐसा दिख रहा है जिसमें दोनों बीमारियां हैं? बोलो, क्या कोई भी ऑफ स्प्रिंग ऐसा है जिसमें दोनों बीमारियां हैं? आंसर दिए जा रहे हो भैया। इसमें केवल हीमोफीलिया है, ये कैरियर है, इसमें केवल हीमोफीलिया है, इसमें केवल कलर ब्लाइंडनेस है, तो नहीं है ना कोई भी। तो आंसर क्या आएगा? आंसर क्या आएगा? Zero percent. Third will be the correct answer. Yes और नो? बात समझ में आ गई कि नहीं? अरे बात समझ में आ गई कि नहीं? डन। फैजल बेटा कहाँ है इसमें, मेरे को तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है। एक मिनट रुको जरा, एक मिनट, तुम भी कैसे कैसे कामों में लगा देते हो। चलो कोई बात नहीं, अभी मैं आगे चल रहा हूं, अभी देखते हैं वापस से। The degree by which progeny differ from their parent is known as. बेटा मैं आपके मैसेजेस ही पढ़ रहा था, अभी रुकिए थोड़ा सा रुकिए। The degree by which progeny differ from their parent is known as variation. Variation का मतलब यही होता है कि अगली जनरेशन के अंदर, अरे तो मेरे भाई सुनो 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 सुनो, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, मुझे देखने दो, लेट मी सी। नहीं अच्छा प्रतीक बेटा जरा बताओ मेरे को, ये कौन है बच्चा? अ, Prateek please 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 try to understand. सवाल ये नहीं है कि उसका क्या होगा और क्या नहीं होगा, आपने क्या पढ़ रखा है क्या नहीं पढ़ रखा है। मैं ये कह रहा हूं कि आपको मैंने जो एक्सप्लेनेशन दिया है समझ में आया कि नहीं आप लोगों को? इस प्रश्न में किस बच्चे को कंफ्यूजन है मुझे ये बताइए, जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए। अरे दोनों डिजीज, डिजीज कब होंगे? डिजीज कब होगा? डिजीज तब होगी जब होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन आएगी दोनों में। दोनों एक्स क्रोमोसोम्स पर स्मॉल सी स्मॉल सी हो और दोनों एक्स क्रोमोसोम पर स्मॉल एच स्मॉल एच हो, केवल उस केस में, केवल उस केस में डिजीज होगी, अदरवाइज होगी ही नहीं। तुम समझ क्यों नहीं रहे हो बात को? ये किसने पूछा था सवाल वापस से? यार सत्येंद्र मुझे समझ नहीं आ रही ये बात। आपको ये चेकर बोर्ड समझ में नहीं आ रहा है क्या? मुझे केवल ये बताइए, can't you understand this checker board? ये जो बन रखा है इससे सरल और क्या होगा, इससे सिंपल और करके कैसे समझाऊं? इसमें लिखा है carrier female which possess gene for haemophilia on one. एक एक्स क्रोमोसोम पर तो हीमोफीलिया का जीन है, दूसरे एक्स क्रोमोसोम पर कलर ब्लाइंडनेस का जीन है, तो कॉम्बिनेशन क्या हो गया, ये हुआ कि नहीं? और इसको डिजीज नहीं है कोई भी, ये कैरियर फीमेल है, दोनों का एक एक जीन है, ये हीमोफिलिक मेल से मैरी करती है। अरे कैरियर नहीं पूछा यार, तुम सवाल क्यों नहीं पढ़ते हो? इसमें पूछा है find out the proportion of progeny suffering from both the diseases. आपसे कैरियर किसने पूछा है? आपसे यह पूछा है कि कौन सी प्रोजेनी में कलर ब्लाइंडनेस भी और हीमोफीलिया भी दोनों होंगे, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, यह पूछा है आपसे। आपसे किससे पूछ, आपसे किसने पूछा है कि कैरियर बताइए? Who asked you about career? Question तो पढ़िए बेटा, कंफ्यूज होते रहते हैं, बेवजह कंफ्यूज होते रहते हैं।
चलो इसमें बहुत सारा टाइम निकल जाता है ना एक्चुअली, चलो कोई बात नहीं। अब इस पेडिग्री को देखिए जरा, ये क्या शो कर रहा है। तो सबसे पहली बात तो ये ऑटोसोमल दिख रहा है सीधे सीधे, क्योंकि पेरेंट से मेल चाइल्ड में भी जा रहा है, फीमेल चाइल्ड में भी जा रहा है, और ऑटोसोमल है तो ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट ही होगा। आंसर क्या आ गया इसके अंदर? वैसे तो ये आपके ncert का डायग्राम है as it is. Sickle cell anaemia fourth question ध्यान से पढ़ा करो बेटा। चलो कॉलम मैच करो जल्दी से। डाउन सिंड्रोम को किससे मैच करेंगे? चलिए साहब, डाउन सिंड्रोम को मैच करेंगे presence of an extra chromosome, तो ए को मैच कर दीजिए एस से। क्राइड्यूचैट सिंड्रोम में क्या होगा साहब? बी को मैच कर दीजिए loss of part of chromosome Q से। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के केस में क्या होगा? एडिशनल सेक्स क्रोमोसोम सी से, सॉरी पी से मैच कर दीजिए। और डी टर्नर सिंड्रोम के केस में क्या होगा? Absence of sex chromosome D से मैच कर दीजिए। S Q P D, S Q P D, sorry P R not D R, P R. तो आंसर क्या आ जाएगा? First, first is the correct answer. चलो आगे मूव करते हैं। The given figure shows the example of, ये पहले भी आ चुका है, thorn of bougainvillea and tendril of cucurbita. ये आपके होमोलोगस ऑर्गन भी है, डाइवर्जेंट एवोल्यूशन भी, आंसर आ जाएगा इसमें आपका फोर्थ। चलिए, which of the following is not an example of anthropogenic. Anthropogenic evolution का मतलब ऐसा एवोल्यूशन जो ह्यूमन इंटरफियरेंस की वजह से डेवलप हुआ हो, जिसमें कोई ह्यूमन का इन्वॉल्वमेंट हुआ हो। तो डीडीटी में तो ह्यूमन का इंटरफियरेंस आ गया, इसमें भी ह्यूमन का इंटरफियरेंस आ गया, हर्बिसाइड में भी ह्यूमन आ गया, इसमें ह्यूमन का कोई इंटरफियरेंस नहीं है। Which of the following is are correct about Neanderthal man? Neanderthal man के लिए करेक्ट क्या है? They had brain capacity around 900, बिल्कुल ठीक है। They lived near East and Central Asia between 1 lakh to 40,000 years back, ये भी ठीक है। नहीं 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 नहीं, ये ठीक कैसे है? इसने क्या कर दिया, 1 लाख की जगह 1 मिलियन कर दिया। अरे रुको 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 रुको, एक मिनट रुको रुको रुको, just a minute, just a minute. Cranial capacity 900 नहीं होगी ना, निएंडरथल पूछा है, निएंडरथल की क्रेनियल कैपेसिटी थी 1450, तो ये इनकरेक्ट हो गया। Just a minute. They lived near east, ये 1 मिलियन की जगह 1 लाख होना चाहिए था, तो ये भी गलत हो गया, that also is wrong. They used animal hide, ये ठीक है। They believed in religious feeling, ये बिल्कुल ठीक है। तो इनकरेक्ट इसमें ए और बी, ये दोनों इनकरेक्ट हो गए, दे आर इनकरेक्ट।
हाँ हाँ वही 1400, मतलब मॉडर्न मैन के इक्विवेलेंट क्रेनियल कैपेसिटी मान के चलते हैं। रेंज में थी 1400 से 1600 के बीच में, सॉरी 1300 से 1600 के बीच में, तो उसका एवरेज हम 1450 ले लेते हैं। इनफैक्ट ये सवाल पूछा जाता है कई बार कि हमारे कौन से एंसेस्टर की क्रेनियल कैपेसिटी मॉडर्न मैन से बिल्कुल मिलती हुई थी, तो मॉडर्न मैन से मिलती हुई क्रेनियल कैपेसिटी केवल निएंडरथल की थी। और निएंडरथल में आपको एक चीज और याद रखनी है कि इसको direct line of human evolution में इंक्लूड नहीं किया जाता, they appeared as a separate line and ultimately disappeared. चलिए, fossils are mainly preserve, fossils कौन सी चट्टानों में मिलते हैं? आंसर क्या आ गया? Sedimentary rocks. आसान सवाल है। चलो जी लेबलिंग कर दो जरा जल्दी से, लेबलिंग कर दो जरा जल्दी से। ये हो गया आपका एंटीजन बाइंडिंग साइट, फिर आपका बी हो गया वेरिएबल रीजन, सी हो गया आपका कांस्टेंट रीजन, एफ हो गया आपका डाइसल्फाइड, डाइसल्फाइड बॉन्ड, ये आपका हैवी चेन। तो अब आंसर निकालेंगे तो आ जाएगा second is the correct answer. Match each disease with its correct type of vaccine. तो ट्यूबरकुलोसिस की जो वैक्सीन है आपकी वो हार्मलेस बैक्टीरिया से बनती है, ए को मैच कर दीजिए 4 से। हुपिंग कफ, हुपिंग कफ की वैक्सीन आपकी किल्ड बैक्टीरिया से बनती है, बी को मैच कर दीजिए 3 से। डिप्थीरिया, डिप्थीरिया की वैक्सीन आपकी बनती है इनएक्टिवेटेड टॉक्सिन से, तो इसको मैच कर दीजिए 2 से। और पोलियो की वैक्सीन बनती है हार्मलेस वायरस से, मैच कर दीजिए 1 से। तो आंसर क्या आ गया इसका? Fourth. Fourth is the correct answer. Super ovulation is related with, super ovulation या मल्टीपल ओवुलेशन बोल दीजिए एंड एम्ब्रियो ट्रांसफर। तो चलिए देखते हैं। Development of 2 monozygotic twins, no, MOET, ये रहा सेकंड। सुपर ओवुलेशन को ही मल्टीपल ओवुलेशन और फिर उसके बाद की दूसरी चीज जिसे कलेक्टिवली हम कह देते हैं MOET, multiple ovulation and embryo transfer. Points which are important for successful bee keeping, मधुमक्खी पालन है ना, एपिकल्चर जिसे कहते हैं। Knowledge of habit of bees, बिल्कुल ये तो होना ही चाहिए। Management of bee hives in different season, ये भी पता होना चाहिए। Collection of honey and bee wax के बारे में भी पता होना चाहिए। Catching and hiving of the swarm, सब के बारे में ही पता होना चाहिए। Fourth is the correct answer. क्या हुआ बेटा सतीश, क्या परेशानी आ गई?
हाँ सतीश बेटा सुनो सुनो सुनो, तुम्हें कंफ्यूजन क्यों हुआ? Production of six to eight ova, LH नहीं आएगा यहां, केवल एलएच से फॉलिकल ग्रो कर जाएगी क्या? एफएसएच होना चाहिए ना सतीश। हाँ जिया, दोनों, दोनों से अगर सफर करेगा तो उसका जीनोटाइप कैसा होना चाहिए? सुनो अभी उस सवाल का अभी भी तुम्हारे दिमाग में चल ही रहा है, क्या होगा आंसर? ये जीनोटाइप होगा, ये तो फीमेल का, और अगर मेल की बात करोगे तो ये मेल का। ये किसी और बच्चे ने भी पूछा था। अगर कोई कलर ब्लाइंडनेस और हीमोफीलिया दोनों से सफर करेगा तो उसके जीनोटाइप ये वाले होंगे। अभी तो समझ में आया या नहीं आया जिया? क्लियर है ना अब तो, या अभी भी कोई कंफ्यूजन चल रहा है तुम लोगों को? चलो हाँ जी, given gene capital A at frequency 0.2 and capital B at frequency 0.6, what is the equilibrium frequency of AB? अब सुनो, AB क्या है आपका? रिसेसिव जीन। तो इधर A, A की फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है? 0.2। A कौन सा जीन है आपका? डोमिनेंट जीन। तो A की फ्रीक्वेंसी 0.2 का मतलब आपको P दे रखा है यहां, करेक्ट। इसी तरीके से आपको B जो दे रखा है उसकी फ्रीक्वेंसी दे रखी है 0.6, ये भी क्या दे रखा है? P, ये भी डोमिनेंट जीन है। तो पहले तो इन दोनों का Q कलेक्ट कीजिए, तो Q इस केस में तो क्या आ गया? Q of A will be 0.8 and Q of B will be 0.4, क्योंकि आप जानते हैं P plus Q is equal to 1। आ गई बात समझ में? अब A और B की फ्रीक्वेंसी पूछी है आपसे, AB, तो AB का मतलब 0.8 इंटू 0.4, तो आंसर क्या आ गया? 0.32 या 32%। Third will be the correct answer. Done. समझ में आई कि नहीं बात? क्लैरिटी है सबको? क्लैरिटी है सबको? डन। चलिए अब दूसरे सेगमेंट की तरफ मूव करते हैं। पहला सवाल, chemosynthetic autotrophic bacteria play important role in. Chemosynthetic autotrophic bacteria का काम क्या है?
यार एक तो तुम लोगों को कई चीज कई बार समझानी पड़ती है चीज। मुझे एक बात बताओ, ये कोई जीन है ए, डोमिनेंट जीन है, इसकी फ्रीक्वेंसी है पॉइंट टू, तो इसके रिसेसिव की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? पॉइंट एट होगी ना। ये कोई दूसरा जीन है बी, डोमिनेंट जीन है, इसकी फ्रीक्वेंसी है पॉइंट सिक्स, तो इसके रिसेसिव यानी स्मॉल बी की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? जीरो पॉइंट फोर होगी ना, because P plus Q is equal to one. ऐसे आएगा पॉइंट फोर और ऐसे आएगा पॉइंट एट। इसमें क्या समस्या है? बोलो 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 बेटा, कोई समस्या है क्या अभी भी? किसने पूछा था ये? या अभी भी कोई समस्या चल रही है? अरे ये क्लियर हुआ कि नहीं बेटा, एक बार जल्दी से रिस्पॉन्ड करो। चलो अब यहां आ जाओ जरा, कीमोसिंथेटिक, चलो chemosynthetic autotrophic bacteria play a great role in recycling of the nutrient. ये तो सीधा सा सवाल है यार, इसमें कोई ज्यादा परेशानी की बात है नहीं। अब मेरी बात सुनो, तुम ऐसी ऐसी बातें पूछते हो कि सर पक्का इसी में से आएगा ना, है? मतलब यह है कि वो neet 2021 का सारा पेपर मैंने ही सेट कर रखा है और मैं तुमको हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस दे दूं कि हाँ बस ये याद करके चले जाओ, ये सौ सवाल याद कर लो, इससे तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा। कुछ भी बात ऐसा थोड़ी होता है बेटा, थोड़ा एक सामान्य ज्ञान का उपयोग करना चाहिए ना हमें। We should utilize the general knowledge, जो हमारा एक सामान्य सोचने समझने की क्षमता है उसका भी उपयोग करना चाहिए ना हमें। हम क्या कर रहे हैं, हम पूरे सिलेबस को रिवाइज कर रहे हैं दस बार वाया दीज पेपर्स, और हम ये जानते हैं कि क्वेश्चंस यहीं से आएंगे, आसपास से, हो सकता है एज इट इज ना आए, इससे मिलता जुलता कोई आ जाए, लेकिन चीजें यही होंगी, ये तय है। और मुझे, मेरा व्यक्तिगत रूप से ऐसा मानना, मुझे सोलह साल हो गए हैं बच्चों को पढ़ाते हुए, और एक दो बार दोबारा एग्जाम हुआ है, किसी वक्त में पाँच पाँच छः छः सात सात आठ आठ एग्जाम होते थे। जिपमेर अलग होता था, एफ एम सी अलग होता था, एम्स अलग होता था, आ, आपका M G I M S Wardha अलग होता था, मणिपाल अलग होता था, स्टेट पी एम टीज अलग होते थे। तो तुम ये मान लो कि लगभग लगभग मैंने वन हंड्रेड पेपर्स जो हैं प्री मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के आते हुए देख रखे हैं। तो मैं अपने अनुभव से, अपने एक्सपीरियंस से तुमको बता रहा हूं कि लगभग यहीं से मामला आपका बैठ जाएगा। पर अब तुम ये कहो कि मुझे आप एफिडेविट बना के दीजिए कि ये जो क्वेश्चंस हम कर रहे हैं सारे के सारे सवाल यहीं से आएंगे, ऐसा कैसे चलेगा बेटा? हैं, ऐसे नहीं होता। चलो आगे चलो। Awareness of surrounding and response to external stimuli. Surrounding के लिए अवेयरनेस और एक्सटर्नल स्टिमुलस पर response. It is defining property of the living organism. कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा उसमें ये प्रॉपर्टी होगी ही। For bacteria we are not very clear about the uses of terms like growth और मेटाबॉलिज्म तो होता है, consciousness and cellular organisation, growth and reproduction, metabolism and reproduction. क्या आएगा इसमें बोलो? देखो तुम मेरे को दस बार बोल चुके हो, पता नहीं कौन बालक है ये, और मुझे तो कोई दिखाई देता नहीं है इसमें, आप ही लोगों को दिखाई दे रहा है। एक मिनट रुको, एक मिनट रुको। No one is visible, no one is visible, no one is visible. Just a minute, एक मिनट रुको बेटा। हम्म, हाँ तो मैं देख ही नहीं पा रहा हूं ना एक्चुअली। चलो एक्चुअली हमें टर्म क्या यूज करना चाहिए बैक्टीरिया के लिए? मल्टीप्लिकेशन टर्म यूज करना चाहिए। तो ये एक्चुअली क्या ncert के लाइंस हैं जो कि पिक कर लिए जाते हैं, उन्हीं पर ये सवाल बना दिए जाते हैं। We, we should actually use the term multiplication primarily. Cell wall algae made up of following components. Algae का सेल वॉल किस किस का बना होता है? Question number 54। Cellulose, galactans, mannans and calcium carbonate. First will be the, हाँ हाँ बिल्कुल, तो वो आंसर दे दिया ना बेटा मैंने, इसीलिए आगे मूव करो।
ये मैं डायग्राम कई बार तुमको बोल चुका हूं कि इस डायग्राम, ये तीन डायग्राम आपके दे रखे हैं, इन तीनों डायग्राम्स को जरा अच्छे से, अच्छे से ठीक से याद कर लो, क्योंकि इन पर सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। तो ये क्या है बेटा? This is actually diplontic life cycle of the Fucus. Prateek बेटा कौन सा मैकेनिज्म बताऊं? हनी बी का कौन सा मैकेनिज्म जानना है आपको, जल्दी बताइए तो मैं एक्सप्लेन करूं फिर। How many statements are wrong? चलिए 56 में आइए। Bryophytes have dependent sporophyte. Male gametocyte of gymnosperm contain less number of cell compared to gametophyte of the bryophyte. Pteridophytes have independent gametophyte and sporophyte. Moss contain unicellular rhizoids. Gametophyte of pteridophyte show in dry conditions. दो स्टेटमेंट रॉन्ग है इसमें। चलो बताओ जरा कौन कौन से रॉन्ग है, एक्सप्लेन। अभी ये तुम बताओ मेरे को, इतनी देर से मैं एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं तुमको, इनमें से कौन कौन से दो स्टेटमेंट्स गलत हैं? थर्ड आ गया ना बेटा, बोलो बोलो बोलो। अरे कौन कौन से स्टेटमेंट गलत हैं ये बताओ। A B C D E पांच स्टेटमेंट दे रखे हैं, थोड़ा खुद के दिमाग का इस्तेमाल करो। आंसर तो बता दिया मैंने कि दो स्टेटमेंट गलत हैं, आंसर का तो मुद्दा ही नहीं है। <laughs> अब ये असाइनमेंट है तुम लोगों के लिए, इन पांचों स्टेटमेंट्स के बारे में ऑथेंटिक जानकारी लो सबकी, इसको रिवाइज करो properly. Select the correct statement. In some leguminous plant the leaf base may become swollen which is also called pulvinus. ये बात तो बिल्कुल ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट है बिल्कुल। A bud is present at the axil of leaflet at the compound. No, axil of petiole, leaflet पर नहीं होता, ठीक है। Palmately compound leaves are found in neem. No, नीम में कौन सा होता है? पिन्नेटली होता है। Whorled phyllotaxy is found in Alstonia, ये बिल्कुल ठीक है। तो इसमें क्या पूछा है आपसे? करेक्ट स्टेटमेंट। तो करेक्ट स्टेटमेंट ये भी है और ये भी है, दो स्टेटमेंट करेक्ट हो गए, ये मैंने बता दिया है तुम लोगों को। डन, आगे चलो। हाँ साहब, रूट पर आ जाओ। एक मिनट रुको बेटा।
रूट का ये जो डायग्राम आप लोगों को दिखाई दे रहा है, इसके डिफरेंट जोन्स को आइडेंटिफाई करो। सबसे पहले तो, सबसे पहले तो इसके डिफरेंट जोन्स को आइडेंटिफाई करो। तो ये कौन सा है? It is the zone of meristematic activity. फिर यहां आता है आपका जोन ऑफ इलोंगेशन, फिर ये आता है आपका जोन ऑफ मैचुरेशन, ये आपको दिखाई दे रहे हैं रूट हेयर, ये आपको दिखाई दे रहा है रूट कैप। अब, अब सेलेक्ट कर लो, मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी के लिए आपसे पूछा है तो आंसर क्या आ जाएगा? Second. Second will be the correct answer. Second will be the correct answer. Distal का मतलब सबसे दूर। आइए, statement is wrong for given figure. पहले जरा फिगर को आइडेंटिफाई करते हैं, ये फिगर क्या चीज है साहब, बताओ बेटा। ए क्या है? What is a? ए को क्या लिखें हम? एंडोस्पर्म। बी क्या है साहब? स्क्यूटलम। सी क्या है आपका? सीलोराइजा। डी क्या है आपका? चलो लेबलिंग मैंने कर दी, अब आंसर बता दो जल्दी से। लेबलिंग मैंने कर दी, अब आंसर बता दो जल्दी से। रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है, रॉन्ग स्टेटमेंट ये हो गया, C represent coeloptyle, no, third is the wrong statement. Clear है ना? समझ में आ गया मामला या नहीं आया मुझे तो ये बताइए, जल्दी बोलो। Parenchymatous cell, sclereid vessel, grit cell, cortex, endodermal, sclerenchymatous fibre और ट्रैकीड, इनमें से कितनी सेल्स में लिग्निन प्रेजेंट होता है? चलिए जी पहचानते हैं ऊपर से। स्क्लेरीड में होता है, ग्रिट सेल में भी होगा, फिर आपके वेसल्स में भी होगा, फिर आपके स्क्लेरेनकाइमेटस फाइबर में भी होगा, और फिर आपके ट्रेकीड में भी होगा। इन पांचों में मिलेगा साहब। तो आंसर क्या आ गया इसका? Second. Second will be the correct option. Lignin क्या होता है ये मत पूछो बेटा, ऐसे सवाल पूछोगे तो कैसे काम चलेगा? हैं, आज कितनी तारीख हो गई? छह, पांच दिन के बाद आपका एग्जाम, आप मेरे से पूछ रहे हैं लिग्निन क्या है, बहुत गलत बात है। Vessels are found in, vessels कहाँ मिलते हैं साहब? All angiosperm and some bryophyte, नहीं ऑल में तो नहीं मिलते, हाँ मोस्ट ऑफ द एंजियोस्पर्म्स में आ जाएगा। आगे चलो। In tropical regions, the climatic conditions are uniform through the year, so the annual rings are not distinct, but ये बिल्कुल ncert का लाइन है, एनुअल रिंग तो डिस्टिंक्ट नहीं होते लेकिन ग्रोथ रिंग डेवलप हो जाते हैं फर्स्ट। आगे चलो। The structure which confer certain unique phenotypic characters to bacteria but it is not vital for survival. ऐसी चीज जो बैक्टीरिया को एक स्पेसिफिक करेक्टर तो प्रोवाइड कर रही है लेकिन सर्वाइवल के लिए जरूरी नहीं है, वो क्या है? आंसर क्या आ गया? प्लाज्मिड। प्लाज्मिड यूनिक फीचर तो है बैक्टीरिया का, लेकिन प्लाज्मिड नहीं हो तो ऐसा नहीं है कि बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर सकते। Packaging of material and their delivery either to intracellular target और outside the cell is principally performed. ये तो बहुत आसान सवाल है, गोल्जी एपरेटस, उसका काम ही यही है। एक और डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस आ गया है बेटा, चलो पहले तो इसको लेबल करते हैं, उसके बाद बाकी चीजों की तरफ जाएंगे, सवाल क्या पूछा है उस पर बाद में जाएंगे। ए क्या हो गया आपका? Plasma membrane. बी क्या हो गया? इंटरडबलेट ब्रिज। सी क्या हो गया? सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल। और डी क्या हो गया? रेडियल स्पोक। ये लीजिए, अब देखो जरा कौन सा आंसर आएगा। A plasma membrane, B interdoublet bridge, C central microtubule, ये तो गलत हो गया। D plasma membrane, B radial spoke नहीं है, ये भी गलत हो गया। प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये भी ठीक है, सेंट्रल हब नहीं है ये, तो नन ऑफ द अबव आएगा इसमें। कोई भी मैचिंग करेक्ट है ही नहीं, not a single matching is correct.
Not a single matching is correct. Done. Clarity है कि नहीं भाई, जल्दी से बताओ। क्लैरिटी है या नहीं मुझे ये बताइए और जल्दी से बताइए। चलो आगे। Plasma membrane help in transportation of only water in and out of the cell, protein synthesis, only water थोड़ी बाकी चीजें भी आती हैं, ऑस्मो रेगुलेशन, थर्ड आ गया इसमें। Third is the correct answer, third is the correct answer. क्या हुआ बेटा? अभी रुको एक मिनट, मैं एक मिनट रुको, पहले जरा दो तीन सवाल और कर लूं फिर बात करता हूं तुम लोगों से। The cytoplasm of neighbouring cell is connected with help of plasmodesmata. आसान है, मेरे ख्याल से ज्यादा परेशानी नहीं आनी चाहिए। The G two phase of the cell cycle is characterized by the presence of normal diploid chromosome, single chromatid, DNA synthesis, double amount of DNA than in S phase. Normal diploid chromosome first आ गया ना इसमें, जी टू फेज में फर्स्ट आ गया। Which of the following enzyme is used for DNA synthesis from RNA? DNA polymerase की ही जरूरत होगी अगर डीएनए सिंथेसाइज करना है तो वो डिपेंडेंट किसी पर भी हो सकता है, डीएनए डिपेंडेंट भी हो सकता है, आरएनए डिपेंडेंट भी हो सकता है। Government of India has introduced a concept to work closely with local communities for protection and management of forest, which is called as joint forest management. Informative चीजें हैं ये, इनको याद रखना जरूरी है, एज इट इज सवाल पूछे जाते हैं। What is not a feature of genetically modified plant? GM plant में कौन सा फीचर नहीं होता? देखिए पढ़ते हैं। They make crop more tolerant for, ये तो होता है, टॉलरेंस तो बढ़ती है। Reduce reliance on chemical pesticide, ये भी होता है, बिल्कुल ठीक बात है। Can not reduce post harvest losses, ये गलत हो गया, ये भी हो गया। Third, third will be the correct answer. Done. All the following are properties of the enzyme Taq polymerase except. Taq polymerase की सारी प्रॉपर्टीज हैं एक को छोड़कर। It is protein in nature, बिल्कुल ठीक है, ये तो होता है। It is isolated from a bacterium Thermus aquaticus, ये भी ठीक है। It is used for amplification, ये भी ठीक है। 40 नहीं आएगा इसके अंदर, 90 डिग्री तक ये काम करता है। Fourth will be the incorrect one. Done, आगे चलो। An organism trying to maintain its internal environment at the constant through physiological regulation. अच्छा, केवल फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन से अगर वो अपना इंटरनल एनवायरनमेंट रेगुलेट कर लेता है तो उसको क्या कहेंगे? Regulator, homeostatic regulator. Second, उस ऑर्गेनिज्म के बारे में पूछा है कि उस ऑर्गेनिज्म को क्या कहा जाएगा, ये याद रहे आप लोगों को। आगे चलो, इसमें क्या आंसर आएगा? इकोलॉजिकल निके किसे कहा जाएगा? The physical position and functional role of a species within the community. Fourth will be the correct answer. Done. Okay. Abundant tortoise in Galapagos Island became extinct within a decades after goats were introduced on the island. जैसे ही आइलैंड पर गोट इंट्रोड्यूस किए गए, कुछ सालों के अंदर टॉर्टोइज डिसअपियर हो गए, एक्सटिंक्ट हो गए। क्यों? ये किसका एग्जाम्पल है? सीधा सा एग्जाम्पल है competitive condition because of overgrazing. Inter specific हो गया पहली बात तो ये। अब सुनो मेरी बात सुनो, सुनो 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 बेटा मेरी बात सुनो। हम क्या एक बहुत सीरियस और सैक्रोसैंट टाइप का काम कर रहे हैं, है ना। हम क्या कर रहे हैं, हम अपना सिलेबस रिवाइज कर रहे हैं और बहुत सीरियस नोट पर रिवाइज कर रहे हैं। किसी क्वेश्चन का जितना अटमोस्ट एक्सप्लेनेशन आप लोगों को ज़रूरत होती है उतना मैं प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना। सीक्वेंशियली डेली आपकी क्लास एक आध मिनट लेट हो जाए तो हो जाए, वरना कभी आपकी क्लास लेट नहीं होती है। डॉट जब से मैंने ये 45 डे वाला चालू किया है आपका, मेरे ख्याल से आज हमें लगभग 2 महीने होने को आए, एक भी दिन आप लोगों का क्लास मिस नहीं हुआ है, यूट्यूब का सेशन तो एटलीस्ट कभी मिस नहीं हुआ है, और दोपहर तीन बजे और रात की साढ़े दस बजे वाली क्लासेस भी कुछ स्पेसिफिक रीजंस की वजह से अगर मिस हो गई हो तो हो गई हो, अदरवाइज कॉन्टिन्यूसली चल रही। आठ हज़ार MCQs तुम लोगों को प्रैक्टिस करवा चुका हूं अभी तक। All I am trying to say, be sincere. ये सब क्या मतलब चैटिंग वगैरह और ये सब चीजें करने के लिए बहुत वक्त है बेटा आप लोगों के पास में, थोड़ा कॉन्सेंट्रेट कीजिए, जितना वक्त बचा है उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करने की कोशिश कीजिए, है ना। ऐसे नहीं, थोड़ा सिंसियर अप्रोच के साथ में, be sincere.
One option is easy to approach.
चलिए आगे मूव करते हैं। अभी मैं एक्सप्लेन करूंगा बेटा दोबारा से। Which of the following effect of auxin on plant is the basis of their commercial application? ये भी एज इट इज क्वेश्चन है। Introduction of root formation in stem cutting इस्तेमाल होता है इसका, कमर्शियली इस्तेमाल होता है कई तरीके की उसमें। First reaction in photosynthesis where, जैसे ही लाइट का एक्सपोजर होगा फोटोसिंथेसिस के दौरान तो सबसे पहला काम क्या होगा? सबसे पहला काम क्या होगा? आपका क्लोरोफिल जो है, क्लोरोफिल मॉलिक्यूल वो एक्साइट होगा। सबसे पहले तो यही होगा ना, एक्साइटेशन। आगे चलो, in which category will you place this plant? इस प्लांट को किस कैटेगरी में रखा जाएगा? प्लांट 12 आवर कंटिन्यूअसली डार्क में रखा तो फ्लावर, और 12 आवर इंटर, इंटरप्टेड डार्क में रखा तो फ्लावरिंग नहीं हुई। इसका मतलब ये क्या है? फर्स्ट ही आ गया इसमें, एसडीपी की कैटेगरी में आ गए। यस और नो? चलो, the metabolic breakdown of carbohydrate, fatty acid and amino acid is connected through. ये अच्छा सवाल है, कनेक्शन किसके थ्रू होता है? आंसर क्या आ गया आपका? एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये कनेक्टिंग लिंक है, इस पूरे के पूरे प्रोसेस का कनेक्टिंग लिंक है। Which of the following is not essential for an organism survival but for the survival of a species? ये अच्छा सवाल है। ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल के लिए जो चीज जरूरी नहीं है, लेकिन एक स्पीसीज कंटिन्यू रहे उसके लिए ये जरूरी है। आंसर क्या आएगा? रिप्रोडक्शन। भाई इंडिविजुअल तो स्टराइल हो सकता है ना, an individual can be sterile and still it can survive. Sterile individual भी सर्वाइव करते हैं, तो उसके सर्वाइवल के लिए रिप्रोडक्शन होना जरूरी नहीं है, लेकिन ये स्पीसीज कंटिन्यू करती जाए इसके लिए ये होना बेहद जरूरी है। The phenomenon observed in some plants wherein parts of sexual apparatus used for forming embryos within fertilization are known as apomixis. Apomixis.
डन। अच्छा देखो, जितने भी बच्चे यहाँ देख रहे हैं session को, do like the session immediately. सारे बच्चे लाइक करो session को अगर आपको समझ में आ रही हैं चीजें अच्छे से और आपको इससे कुछ बेनिफिट हो रहा है तो session को लाइक कीजिए जल्दी से। Yellow sticky pollen kit is formed on pollen grains of, uh, entomophilous flowers that are formed by, कौन बनाता है इसको? Tapetum. Second is the correct answer. Simple simple straight सीधे क्वेश्चंस हैं ये। Long ribbon like pollen grains covered with mucilaginous sheath. Mucilaginous sheath, ribbon like pollen grain, ये कंडीशन किसकी होगी? वाटर पॉलिनेटेड प्लांट्स की, वाटर पॉलिनेटेड प्लांट्स की। Very good. अभी देखिए फिर से एक डायग्राम आ गया हमारे सामने, तो पहले इसकी लेबलिंग कर लेते हैं, उसके बाद सवाल पर चलते हैं क्योंकि इसके फंक्शंस पूछे गए हैं। चलो, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए ये वाला सिरा, ये वाला एंड कौन सा है? चलेजल एंड है। और ये कौन सा है? माइक्रोपाइलर एंड है। ये क्या है आपके? एंटीपोडल्स। ये क्या है आपके? पोलर न्यूक्लियाई। ये क्या है आपका? एग। ये क्या है आपका? फिलीफॉर्म एपरेटस है कि नहीं? चलिए लेबलिंग कर दी हमने सारी, अब सवाल पर आते हैं। We have labelled it. Part A help in fertilization and part C take part in zygote formation. क्या पूछा है इसमें? Right option no. Part B take part in endosperm no. Part A are presented micropylar नहीं, ये तो चलेजल एंड पर है। Part C take part in zygote formation, हाँ ये हो गया ना, fourth is the correct answer, fourth will be the correct answer. कोई परेशानी किसी को? Done. Select the wrong statement for the lactic acid bacteria. Wrong statement. Inoculum contain millions of bacteria may multiply at any temperature in the milk. यही गलत हो गया आपका, रॉन्ग स्टेटमेंट है first. This is the wrong statement. Lactic acid bacteria ये बिल्कुल ठीक है, LAB play very beneficial role ये भी ठीक है, एलएबी कन्वर्ट ये भी ठीक है। अब लास्ट सेगमेंट की तरफ मूव कर रहे हैं।
लास्ट सेगमेंट की तरफ मूव कर रहे हैं। Variations observed during tissue culture of some plants are known as. Tissue culture कर रहे हैं मतलब कि सोमेक्लोनल वेरिएशंस हो गए। Third, they are known as somaclonal variations. The Green Revolution succeeded in tripling the food supply by the use of following. The use of improved crop varieties, बिल्कुल। The better managemental practices, बिल्कुल, ये सारे ही आ गए इसमें। Fourth will be the correct answer. Which of the following group of cyanobacteria is used as biofertilizer? तो नॉस्टोक होगा, एनाबीना भी होगा, राइजोबियम नहीं होगा, ऑसिलोटेरिया। थर्ड, थर्ड ऑप्शन आ गया ना इसमें। Third will be the correct answer. आगे चलो। Any desirable DNA is transfer into host, ये रिपीट हो गया सवाल, कल या परसों वाले क्विज में भी था, जहां ये मल्टीप्लाई भी कर सकता है और अपने आप को एक्सप्रेस भी कर सकता है। You suspect your patient to be suffering from a bacterial disease. आपका कोई पेशेंट है जिसको बैक्टीरियल डिजीज होने का सस्पेक्शन है आपको। However the number of bacteria in the patient body is very less. Which of the following method can help you detect these pathogen? अगर बॉडी में कोई भी चीज़ बहुत ट्रेस क्वांटिटी में है तो उसको हमें एम्पलीफाई करना पड़ेगा, और एम्पलीफाई करने के लिए हम कौन सी टेक्निक काम में लेंगे? पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। किसी भी पैथोजन को डिटेक्ट करना है, आइडेंटिफाई करना है, वी विल यूज। चलो वो भी करवाते हैं बेटा, चिंता ना करो, ऑल इंडिया मॉक टेस्ट वाला भी करवा देंगे। मैच द कॉलम, हाँ साहब, Taylor and colleagues, DNA, third से ए से टू को किस किस ने मैच कर रखा है? इसने और इसने, यानी बी से हमारा आंसर आ जाएगा। Hershey and Chase, DNA is genetic material, fourth, तो यही आ गया इसमें answer. Third is the correct answer. चलो सौम्या एक मिनट रुको बेटा, अभी देखते हैं, है ना, थोड़ा सा रुको, वेट करो। Nitrate is the most important source of nitrogen to the plant, but it cannot be used as such by plant. If such a statement is right, what will happen first? Nitrogen will be reduced to ammonia. भाई सीधे नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया नहीं जा सकता, तो इसको पहले किसमें रिड्यूस किया जाएगा? अमोनिया में। To maintain continuity of water column in xylem, first pre requirement और प्री रिक्विजिट और pre need is tension must exceed then cohesive force. No, tension कम होना चाहिए कोहेसिव फोर्स से, कोहेसिव फोर्स के कंपैरिजन में। तो second would be the correct answer.
माइक्रोन्यूट्रिएंट, ये भी लाइन है ncert का, है तो माइक्रो क्योंकि कम क्वांटिटी में चाहिए, लेकिन उतने ही इंपॉर्टेंट हैं जितने कि आपके मैक्रोन्यूट्रिएंट इंपॉर्टेंट होते हैं। Second, okay, passage cells are found in the cells of endodermis, ये तो दो तीन बार रिपीट हो गया है क्वेश्चन, इसमें कोई ऐसी खास बात नहीं है। Primary producer of deep sea hydrothermal vent ecosystem are, primary producer कौन है? कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया। फोर्थ, आसान सवाल है, they are very easy questions. The carrying capacity of a population means, किसी भी पॉपुलेशन की कैरिंग कैपेसिटी का मतलब क्या होता है? ये भी रिपीट हो चुका है question. Maximum number of individuals which can be supported in a given environment. Consider the following diagram. Diagram देखो जरा ध्यान से, देख लिया डायग्राम, अब इनकरेक्ट पूछा है, चलिए पढ़ते हैं शुरू से। Primary producer convert only 1% of the energy into NPP, बिल्कुल ठीक है, 10,000 से 1,000 पे जा रहा, 1% सही है ये। Pyramid of energy is always upright, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। Amount of energy is decrease at successive trophic level, ये भी ठीक बात है। If ecosystem is managed at open system there will be no, ये गलत हो गया। Fourth is the correct answer, fourth is the correct answer. Done. Biodiversity of geographical region represent, उस पर्टिकुलर रीजन में जो अलग-अलग स्पीसीज हैं उनको रिप्रेजेंट करेगा। So third will be the correct option. And the last question for today's mock test, one of the ex situ conservation, ये रिपीट हो गया क्वेश्चन। अच्छा, एंडेंजर्ड स्पीसीज के लिए है, एंडेंजर्ड स्पीसीज के लिए है, क्या आएगा बेटा इसमें बताओ जरा, क्या आएगा इसमें जल्दी से बताओ, बोलो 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 बोलो। प्रतीक, क्या बात है बेटा, वेरी गुड। क्रायो प्रिजर्वेशन, श्रेयन आपने बिल्कुल सही बताया, क्रायो प्रिजर्वेशन, रिपीट नहीं हुआ है क्वेश्चन। तो ये बेटा हमारा आज का मॉक टेस्ट हुआ पूरा। और अभी ये कौन बच्चा था जिसने किसके लिए बोला था भाई?
नहीं, इसके अंदर हमने देख लिया बेटा, ये बैक्टीरिया का ये जो लाइन है इसको उसी लाइन को हम लोग कंसीडर करेंगे। और फिर भी और कोई कंफ्यूजन हुआ तो I will I will respond it again, है ना, मैं एक बार फिर से आपको रिस्पॉन्ड करूंगा। अभी मैंने आपको ये क्वेश्चन भी करवा दिए हैं सारे के सारे। सुनो मेरी बात प्यारे बच्चों, छठा मॉक टेस्ट हमारा पूरा हो गया है। अब मैं आप लोगों को इसका पीडीएफ और सॉल्यूशन अभी 10 मिनट के अंदर भेज रहा हूं, 5 मिनट के अंदर सारे के सारे बच्चों को पीडीएफ और सॉल्यूशन दोनों मिल जाएंगे। इसको देखिए एक बार, री एनालाइज कीजिए, इसको री एनालाइज कीजिए एक बार। फिर भी कोई कंफ्यूजन, फिर भी कोई कंफ्यूजन बचता हो तो हम उसको डिस्कस करेंगे, है ना। अब एक सप्ताह में आप लोगों का एग्जाम हो जाने वाला है, तो कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा हाई रखिए, अपने ऊपर भरोसा रखिए पूरा का पूरा। ये मान के चलिए कि जो चीज़ें आपने पढ़ रखी हैं वो आपको आती हैं। देखो, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना बहुत बड़ी चीज़ है, विल पावर जिसे हम कहते हैं, है ना, वो आपकी आधी समस्याओं का समाधान कर देती है। तो बाकी सब चीज़ें तो पेरीफेरी पर आ जाती हैं। जब आप बैटल ग्राउंड में होते हैं, जब आप एग्जामिनेशन हॉल में होते हैं, उस वक्त सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है अपने आप को फोकस्ड और सेंटर्ड रखना, क्योंकि वो जो आपने पूरे साल नॉलेज गेन किया है उसको अप्लाई तो आप तब कर पाओगे जब आप इंटरनली स्टेबल हो, जब आप इंटरनली कॉन्फिडेंट हो। तो ये कूलनेस और कामनेस आपके अप्रोच में होनी चाहिए, एंग्जाइटी बिल्कुल नहीं। हमने पढ़ लिया सारा, now we are 100% ready, हमें किसी तरीके का कोई वो नहीं है शक शुबहा। जितनी मैक्सिमम प्रिपरेशन हम कर सकते थे हमने पूरा एफर्ट हमारा लगाया है, हमारे टीचर्स ने हमारा पूरा सपोर्ट किया है, हमने हमारी तरफ से जितनी कोशिश की जा सकती थी वो सारी की है। ये बातें आपके दिमाग में फिक्स होनी चाहिए। और फिर उसके बाद आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठेंगे, पेपर आ जाए, पेपर को देखिए आराम से, कोई जैसे रोज़ आप मॉक टेस्ट देते हैं वही कंटिन्यूटी रखिए दिमाग में, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उस एडिशनल एंग्जाइटी, उस एडिशनल घबराहट की वजह से 4-5 सवाल भी आपने गड़बड़ कर दिए तो आपका रैंक बहुत पीछे चला जाएगा। तो एक कूल अप्रोच, एक काम अप्रोच होना सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो अपने आप को सेंटर्ड और फोकस्ड रखिए। अननेसेसरी किसी तरीके की चीज़ में इंडल्जमेंट इस वक्त ज़रूरी नहीं है। जितना पढ़ रखा है उस पर कॉन्फिडेंट रहिए कि हाँ ये मुझे आता है, है ना, और पूरा भरोसे के साथ में कि ये क्वेश्चन मैंने कर दिया है तो ये सही है। इधर उधर ताका झांकी नहीं करनी कि उसने क्या किया, उसने क्या किया, बाकी सब क्या कर रहे हैं, नहीं, कॉन्फिडेंट रहो। ये मान के चलो कि तुमसे ज्यादा किसी को नहीं आता है, तुमने पढ़ ली हैं चीजें सारी और तुमको पता है, है ना। तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंट रहो और इजी अप्रोच के साथ, कूल अप्रोच के साथ, है ना। तुफैल चतुर्वेदी जी का एक शेर है, मैंने एक बार अपनी स्पेशल क्लास में सुनाया था, वो मैं सुनाए देता हूं तुमको। वो है जैसा भी भला फर्ज करें, जख्म पहले से न था फर्ज करें। अब जो शेर मैं सुनाना चाहता हूं तुम लोगों को, जितने भी बच्चे NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ऐसे चट्टान नहीं टूटने की, ऐसे चट्टान नहीं टूटने की, इसको मिट्टी का बना फर्ज करें। तो ये चट्टान जो है, ये जो तुम्हारा एग्जाम है ना, इसको, इस चट्टान को ये मान के चलो मिट्टी का धेला है, ठक एक ठोकर मारते ही टूट जाएगा। तो AIPMT, NEET, ये जितने भी तरीके के एग्जाम है, यूपीएससी, कुछ भी, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, वो चट्टान है एक, वो ऐसे नहीं टूटेगी। वो टूटेगी तब जब आइए आप अपने दिमाग में ये मान लेंगे ये मिट्टी की बनी हुई है, एक हल्का सा धक्का देंगे और गिर जाएगी, टूट जाएगी। ऐसे चट्टान नहीं टूटने की, इसको मिट्टी का बना फर्ज करें। तो इमेजिन करो कि ये मिट्टी का बना हुआ है, कुछ नहीं है, ये बच्चों का खेल है, कर देंगे, हंड्रेड परसेंट कर देंगे, है ना। चलो, तो आज के लिए इतना ही। सारे बच्चे session को लाइक कर दें, शेयर कर दें। Good bye and good day to all of you. रात को मुलाकात होती है हमारी टॉप वन थाउजेंड पीवाईक्यू सीरीज में। चलिए।